नमस्ते दोस्तों, welcome to rawatcraft। मेरा नाम है आरती और आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही सुंदर सा क्रिसमस डेकोर, जिसके लिए मैंने लिया है एक सर्कल जो कि है वाइट कलर का और उसके साइड में मैंने कर दिया है ग्लू को प्लेस। और अब मैं इस स्ट्रिप को कुछ इस तरीके से इसके कॉर्नर्स में प्लेस करूंगी जिससे कि मैं इसकी आउटलाइनिंग ईजिली कर पाऊँ। तो आप देखिए कुछ इस तरीके से मैं ईजिली जो मेरी साइड की स्ट्रिप है उसको पेस्ट कर दूंगी। और अगर इस तरीके से आपकी स्ट्रिप भी रह जाए पेस्टिंग से तो आप इस तरीके से एक स्ट्रिप पर ग्लू लेकर उसको आ, पेस्ट कर सकते हैं। And this is the simplest way. तो ये है स्मॉलर वर्जन उस क्विलिंग का और इसी का बिग वर्जन मैं बनाने वाली हूँ अभी यहाँ पर। तो आप जुड़े रहिए मेरे साथ और देखिए हम इसको कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने आउटलाइनिंग कर लिया है, उसके बाद मैं ऊपर के पोर्शन पे पहुँचती हूँ जहाँ पर मुझे चाहिए होगा रेड कलर। मैं रेड कलर से इसका जो बो है उसको रेडी करूँगी। तो रेड कलर मैंने मेजर कर लिया है रेड स्ट्रिप को और उसके बाद दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है और कुछ इस तरीके से मैं इसको बेंड करूँगी और उसके बाद मैं अप्लाई कर दूँगी इस पर ग्लू इसके कॉर्नर्स पे, जिससे कि ये इजीली पेस्ट हो जाए। और उसके बाद हमारा जो बो है उसका वन पार्ट रेडी है और इसी तरीके से मैं दूसरा पार्ट भी रेडी कर लूँगी। उसके बाद इनको ओवरलैप करके एक दूसरे के ऊपर मैं कुछ इस तरीके से इनको पेस्ट कर दूंगी, जिससे कि मुझे ये जो मेरा वाइट बेस है उसके ऊपर पेस्ट करने में इजी रहे। ऐसे ग्लू लगाया और इसको कर दिया मैंने यहाँ पर पेस्ट। तो इस तरीके से मैं इस बो को अपना जो क्विलिंग का बेस है उसके ऊपर पेस्ट कर दूंगी। अब मैं ले रही हूँ वाइट कलर की शीट और वाइट कलर से कुछ इस टाइप के मैं सिंपल सिंपल रोल्स बनाऊंगी और उस रोल्स को ओपन करेंगे, कुछ इस तरीके के ओपन रोल्स बनाएंगे। अगर आपके पास क्विलर नहीं है तो आप जिस तरीके से मैं बना रही हूँ कोई भी सर्कुलर ऑब्जेक्ट लेके उसकी हेल्प से आप इसको सर्कल कर सकते हैं और ईजिली ये रोल्स क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आपके पास क्विलिंग नीडल है तो आप अपनी स्ट्रिप को क्विलिंग नीडल के अंदर इंसर्ट कीजिए और इसी सिंपल तरीके से ये रोल्स बना लीजिए। तो कुछ इस तरीके से मैं अपने रोल्स को डिज़ाइन करूंगी और उनको प्लेस करके देखूंगी कि कहाँ पर किसका प्लेसमेंट कैसे अच्छा लग रहा है। तो आप भी कुछ इस तरीके से करके देख सकते हैं। उनका साइज़ स्मॉल या लार्ज आप अपने हिसाब से कर सकते हैं और इनको हम ओपन क्लोज करके इजीली बेंड भी कर सकते हैं। देखिए आपने मैंने इसे कैसे कर्व किया, इस तरीके से आप इसको कर्व कर सकते हैं and now it is looking more beautiful. तो आप इस तरीके से इसको डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस में बना सकते हैं। और यहाँ पर जो मैंने क्विलिंग स्ट्रिप्स का यूज़ किया है वो है टेन एम एम की क्विलिंग स्ट्रिप्स। आपके पास जो भी साइज़ अवेलेबल हो आप उससे इसे ईजीली ईजीली बना सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, मैं आपको सिंपल सिंपल टेक्निक्स बता रही हूँ, उनका यूज़ करके आप इसको ईजीली बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको कर्ल कर रही हूँ और इस तरीके से मैंने अपने दो तीन जो कर्ल्स हैं उनको रेडी कर लिया है। तो कुछ इस तरीके से मुझे लग रहा है कि यहाँ पर ब्यूटीफुल लग रहे हैं। उसके बाद इसी हिसाब से मैं इनको एक साथ पेस्ट कर दूंगी ग्लू की हेल्प से।
और ग्लू की हेल्प से इन सबको पेस्ट करने के बाद मैं करूँगी इन सबको अपने बेस पर पेस्ट। बट अपने बेस पर पेस्ट करने से पहले मैं इसमें कुछ और जो कर्ल्स हैं उनको ऐड ऑन कर लूँगी, जिससे कि जो मेरा वाइट कलर का जो बेस है वो पूरा ऑलमोस्ट फिल्ड लगे। तो जहाँ पर भी मुझे खाली लगेगा कुछ इस तरीके से देखिए मैंने उसके साथ में और भी कर्ल्स को ज्वाइन कर दिया है। तो आप इसी तरीके से कर सकते हैं। बाकी जो बीच के छोटे-छोटे गैप्स हैं आप उनको रहने दीजिएगा, क्योंकि अगर आप कम्प्लीटली इसको फिल कर देंगे तो फिर उसका लुक इतना अच्छा नहीं आएगा। तो कुछ इस तरीके से जहाँ पर भी आपको ज़्यादा गैप दिखता है आप रोल्स बना के उन्हें पेस्ट कर सकते हैं। और अब मैं ये एक साथ पेस्ट हो चुके हैं, इनके बैकग्राउंड में मैं लगाऊंगी ग्लू, बहुत ही थोड़ा ग्लू, जिससे कि ईजिली पेस्ट हो जाए और जो मेरा ग्लू है वो फैले नहीं। तो कुछ इस तरीके से मैं इसको पेस्ट कर दूंगी, आप देख सकते हैं। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इस तरीके से मैं इसको पेस्ट कर दूंगी। अब नेक्स्ट स्टेप होगा, जो मैंने ऊपर के रिबन्स बनाए थे उसके अंदर आप देखिए मैंने एक एक और सेम तरीके से ऐड कर दिए हैं। तो सेम तरीके से आप ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद मैं लूँगी वाइट कलर की एक और स्ट्रिप और इससे मैं बनाऊंगी एक वाइट कलर का टाइट कॉयल, जिससे कि जो मेरे रिबन, जो मेरे दो बो हैं उनके बीच में जो गैप हो लग रहा है उस गैप को मैं फिल कर सकूं। तो यहाँ पर मैं ये वाइट कलर का टाइट कॉयल लेकर इसको पेस्ट कर दूंगी। और आप सेम प्रोसीजर कीजिए, आपका बहुत ही इजी तरीके से ये जो christmas decor है रेडी हो जाएगा। इस तरीके से आपको बनाना है। उसके बाद लेना है मुझे नेक्स्ट रेड स्ट्रिप। यस, अब रेड स्ट्रिप का मैं क्या यूज़ करूँगी, रेड स्ट्रिप से मैं बनाऊँगी कुछ टाइट कॉइल्स, कुछ स्मॉल स्मॉल टाइट कॉइल्स मैं बनाऊंगी रेड स्ट्रिप की हेल्प से। और इस तरीके के वो टाइट कॉइल्स आपको दिखेंगे। तो इस तरीके के आप टाइट कॉइल्स बना लीजिए। और उसके बाद जो आपको अपने, अ, वर्क के बीच में स्मॉल स्पेस दिख रहा है आप वहाँ पर इसको फिल कर दीजिए। तो कुछ इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। और गाइस चैनल पे और भी ट्यूटोरियल वीडियोस अवेलेबल हैं, आप ज़रूर चैनल को विजिट करें और उन ट्यूटोरियल वीडियोस का फ़ायदा उठाओ यार। उसके बाद देखिए कुछ इस तरीके से आप इसको पेस्ट कर सकते हैं इजीली। अगर आपके पास ट्वीज़र्स नहीं भी हैं आप अपने हाथों की हेल्प से भी इसको पेस्ट कर सकते हैं। अब जहाँ पर भी आपको लग रहा है कि गैप थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा है वहाँ पर आप इसको फिल कर दीजिए और ये आपको बहुत ही बहुत ही सुंदर एंड अमेजिंग लुक देगा। तो आप देखिए रेड के आते ही इसमें कुछ अलग सा स्पार्क आ गया है। तो इस तरीके से आपको ये जो आपके टाइट कॉइल्स हैं इनको जहाँ जहाँ भी, अ, स्मॉल स्मॉल स्पेसेस हैं वहाँ पर आपको ऐड करते हुए जाना है। और ये कर रही हूँ मैंने ऐड और ऑलमोस्ट ऐड कर दिया है मैंने। अब ये हो चुका है मेरा। अब नेक्स्ट स्टेप बढ़ता है कर्लिंग रिबन। तो कर्लिंग रिबन की कर्लिंग रिबन को हम कैसे लगाएंगे? तो कर्लिंग रिबन के लिए भी मैंने रिबन का यूज़ नहीं किया है, मैंने किया है पेपर स्ट्रिप का ही यूज़। और स्ट्रिप को मैं कुछ इस तरीके से अपने क्विलर पर रोल करती चली जाऊंगी और ये हो जाएगा एक रिबन की तरह रोल। और यहाँ पर जो मैं स्ट्रिप का यूज़ कर रही हूँ कर्लिंग रिबन बनाने के लिए वो है हाफ एम एम, मतलब अगर मैंने टेन एम एम, टेन एम एम की जो स्ट्रिप है वो अपने वर्क में यूज़ की है तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ फाइव एम एम की स्ट्रिप का यूज़। बेसिकली उसी टेन एम एम की स्ट्रिप को आप दो पार्ट्स में कट कर दीजिए और कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसको पेस्ट कर दीजिए। तो ये मैंने वन साइड का रिबन पेस्ट कर दिया है and now I am moving towards the second side. और ये लगाते ही आप देखिए कि हमारे वर्क में एक अलग सा ग्लो आ गया है। तो कुछ इस तरीके से आप बना सकते हैं गाइस। और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.